अरे बाप रे, मतलब किस तरह का तहलका मचा दिया है कल से इन लोगों ने, फिल्म इंडस्ट्री वालों ने। कल जैसा हमने बोला था कल के वीडियो में कि वर्ल्ड अनाउंसमेंट डे सा बना दिया, वो एक पोस्ट भी डाली कल कार्तिक आर्यन ने, जिस पे उन्होंने खुद लिखा वर्ल्ड अनाउंसमेंट डे। और आज अनाउंसमेंट आया liger का, जिसमें मतलब कहाँ से शुरू करूँ मैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। जो अनाउंसमेंट आज आया है liger का, पहले तो जब इस मूवी का अनाउंसमेंट हुआ था, vijay devarakonda ने जो एक अलग पहचान बनाई है अपनी, अर्जुन रेड्डी, गीता गोविंदम जैसी मूवी देखे बॉलीवुड में डेब्यू करने वाले हैं वो। और जो liger उनकी पहली मूवी है बॉलीवुड के अंदर, वो उसका टाइटल लोगों को उतना पसंद नहीं आया था, क्योंकि liger एक शेरनी के बच्चे को, शेरनी को ही बोलते हैं, एक कोई प्रजाति होती है शेरनी की, उसे liger बोला जाता है, जो चल भी नहीं सकती है ढंग से, उसको liger बोला जाता है। तो उतना लोगों को पसंद नहीं आया था। अब कल जैसे सब सारी फिल्मों के अनाउंसमेंट हो रहे थे, तो liger का भी ये था कि आज चार बजे liger का अनाउंसमेंट आएगा। अभी चार बजे जो अनाउंसमेंट आया, लोग सब भूल जाएंगे, मैं सही बता रहा हूँ, नाम टाइटल जो भी है, जो जितना गंदा है सब भूल जाएंगे लोग। इसका बहुत बेसब्री से इंतज़ार करने वाले हैं, क्योंकि इसमें उनके साथ दिखने वाले हैं। और एक उनके, मुझे लग रहा है उनके फ्रेम में उनको जिस तरह का इसमें दिखाया गया है, टीजर एक छोटा सा लॉन्च किया है, उसमें जिस तरह से एक ही फ्रेम में दिखाया गया है, तो मुझे लग रहा है दोनों में कड़ी टक्कर होने वाली है। The baddest man on the planet Mike Tyson, जो सब लोग जानते होंगे, हालांकि मेरी उतनी रुचि नहीं है बॉक्सिंग में, मुझे उतना नहीं पता, लेकिन माइक टाइ लेकिन Mike Tyson को कौन नहीं जानता होगा, मैं तो ये जानता हूँ, हर बच्चे के मुँह से नाम सुना है, मैंने भी नाम, मुझे तो इतना पता है कि उन्हें शुरुआती दिनों में baddest man on the planet बोला जाता था, आयरनी टाइसन बोला जाता था उन्हें, आयरनी माइक बोला जाता था, बहुत उनके नाम थे। वो इस मूवी में देखेंगे जो अभी टीजर आया, हालांकि रिलीज डेट अभी भी अनाउंस नहीं की गई है, लेकिन इतना बता दिया कि थिएटर्स में ये मूवी आएगी। और इस तरह का अनाउंसमेंट देख के मतलब मैं रोक नहीं पाया अपने आप को, और मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। बहुत धमाकेदार वो टीजर लगा है, उसमें एक इंट्रोडक्शन vijay devarakonda का तो नहीं है, लेकिन एक जो एक आप बोल सकते हैं कि एक इंट्रोडक्शन वीडियो है Mike Tyson का, उनके बारे में बताया गया है। और एक लास्ट में जो एक फ्रेम आता है, इस साइड Mike Tyson की फ़ोटो है और इस साइड जो है वो vijay devarakonda की फ़ोटो है। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए इस मूवी की लोग कितने ज़्यादा अब इस मूवी को देखने के लिए उत्साहित होंगे, एक्साइटेड होंगे। मैं तो बहुत एक्साइटेड हो चुका हूँ, अब मुझे ये मूवी देखना है और थिएटर्स में ही देखना है। आप लोगों को कैसा लगा टीजर, अपनी राय कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और ऐसी ही ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बने रहें फिल्मी टॉक के साथ। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द और किसी नई वीडियो में और कोई नई ताज़ा अपडेट लेकर। तब तक के लिए जय हिंद।